हलो गाइज वेलकम बैक तो माई चैनल वेल वाटसप पे हमें कभी-कभी एक प्रॉब्लम सू होती है कि जब भी कोई हमारा फ्रेंड होता है या फिर कोई भी वाटसप पे हमें कुछ फोटोस वीडियो या फिर कोई भी डॉकुमेंट सेंड करता है तो उसे हम डाउनलोड करत करते हैं लेकिन वाटसप पे तो हमें दिखाए देता यानिकि उसके में हमें सो जाता है लेकिन डैली में वह गारी में उटन होता जिसके वीजेसे हमारे फोन में वीडियो ह natuurlijk नहीं होती है जो हमें वाट तो हमें दिखाया दैंगे हैं और हम 待ग लिए hurry में अटिके वीडियो में तो को से चींडते अगर अगर आपकी जो फोटो से वो गैलरी में सेव नहीं होती और हमें पता भे नहीं होता है कि कौन सी वो सेटिंग है और हम लोग वो ढूंडते रह जाते हैं तो वीडियो पर end तेक बने रहेगा तो चलिए बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो स्टार्ट तो यहां पर simple अपना मैं WhatsApp open कर लेता हूं और यहां पर वो setting में आपको बता हूं कि अगर वो गलती से off हो जाती है आपसे by mistake तो आप उसको on करके जो भी फोटो या फिर वीडियो होंगी वो आपकी गैलरी में फिर सेफ हो जाएंगी जब आप download करेंगे तो यहां पर मैं simple 3.0 पर जाऊंगा 3.0 पर जाने के बार यहां पर आपको settings में चले आना है जैसे आप यहां settings में जाएंगे तो यहां पर आपको बहुत सारे options आपको show जाएंगे देखने को मिल जाएंगे डिवाइस गैलरी तो यहां पर ये गलती से आप से उफ हो गया होगा इस तरीके से तो उसवाज़े से कोई भी जो फोटोस आपको मिलते हैं वीडियोगे जांगे और यहां पर और यहां पर आपको ब्रॉट बड़ाई आपको देखेगा मीडीय और डाइटा जाना है और यहां पर आपको देखेगा मीडिया बिधी यहाँ पर आपको जाके photos, audio, video और document आपको टिक कर लेना है कि कौन सी आपको photo मतलब photos automatic download करवानी है कि audio या फिर video या फिर select करना है तो सबको आप कर सकते select तो इससे आपका कोई भी photo होगा वह automatic download होके आपकी gallery में save हो जाएगा तो इस setting को आपको on करके रखना मीडिया विजिबिल्टी वाले option को तो यह चोटी से setting थी तो आपको यह वीडियो पसंद आयोगी अच्छे लेगे वीडियो अच्छे लेगे तो प्लीज वीडियो को like करें और चालने को subscribe करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में thank you so much